किसान को सुवधा देनी के लिए सरकार भले ही लाखो दावे करे लेकिन जमीनी हकीकत एकदम उलट है इस बात से सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि लाखो की लागत से क्रिशी उपज मंडी में बने किसान रेश्ट हाउस का आज तक ताला ही नहीं खुला मंडी में अपना अनाज लेकर पहुँचे किसानों को यदी रात भर का समय लगा तो खुले आस्मान के नीचे ही रात गुजारनी पड़ती है या फिर सैट के नीचे चबूतरे पर ही सूना पड़ता है आपको पता दे कि क्रिशी उपज मंडी में शाशन की तरफ से इस सुबधा के लिए किसान रेश्ट हाउस कई सालों पहले बनवाया गया था वह इसलिए कि अपनी फसल बेचनी के लिए मंडी पहुँचे किसानों को यदी रात रुकना पड़ जाए तो वह रेश्ट हाउस के बने कमरों में रात गोजार सकें लेकिन रेश्ट हाउस तो बना लेकिन उसका ताला आज तक नहीं खुला हैरत की बात तो यह रही जब मंडी पर मौझूद किसानों को इस बात की जानकारी भी नहीं थी मंडी में एक रेश्ट हाउस भी है लाखों की लागत से बना यह रेश्ट हाउस धीरे धीरिक खंडर में तबदील हो रहा है लेकिन अधिकारी हैं कि किसानों के लिए इसे आज तक नहीं खोल रहे सहे जी अंदाजा लगाया जा सकता है कि किसानों को सुबदा देने के लिए मंडी परशाशन कितना सजक है मैं यहां दस साल से आ रहा हूं पर मेरे को आज तक पता नहीं कि यहां रिष्ठावस है की नहीं है तो माली जी आए दिन ऐही दिक्कत है रात में कोई बेवस्ता नहीं रहती है मच्छनों से किलाओ और क्या किस तरह परिशान होता है रात में बताइए कि मच्छर चापते हमको पता नहीं कि रेष्ठाउस बना है वहां पर कोई विवस्थाएं नहीं है गौवर्मेंट के जो यूजना है उपालतु पड़ी हुई है को यूज हो नहीं रहा है उसमें ताला लगा हुआ है किसान परिश दोरा मांग की जाती तो उसको उपलब्द विकराया जाता है किन्तु ज़्यादत चुकि अभी तक ऐसी इस्तिति निर्मी थी नहीं होगी किसानों को जारा इसके मांग की गई हो जो उनके दोरा फसल लाई जाती है उसकी उसी दिन निलामी तॉल हो जाता है जिस वजह से उ झाल